हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Vinit Education पे। प्राचीन भारत का आज आठवां अध्याय मौर्य वंश से संबंधित है, तो चलिए शुरू करते हैं। और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस तरह का बेनिफिशियल वीडियो हमेशा आते रहेगा, जिससे आप लोगों को काफ़ी बेनिफिट पहुंचेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश के विषय में जानकारी के स्रोत कौन-कौन से हैं? तो मौर्य वंश से साहित्यिक स्रोत का भी विवरण मिलता है, विदेशी विवरण ये भी मिलता है, उसमें बहुत सारे विदेशी यात्री आए थे, उसका यात्रा वृत्तांत भी मिलता है, तो ये यात्रा वृत्तांत भी हो गया, और पुरातात्विक स्रोत भी मिलता है, यानी सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ई, इसमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ब्राह्मण साहित्य चंद्रगुप्त मौर्य को किस कुल का बताते हैं? तो चंद्रगुप्त मौर्य के कुल के संबंध में बताना थोड़ा कठिन है, अलग-अलग ग्रंथों का मत है वो अलग-अलग है। जैसे बौद्ध तथा जैन ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय कहा गया है, जबकि ब्राह्मण ग्रंथ मुद्रा राक्षस तथा जो पुराण है उनमें शूद्र माना गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये बोल रहा है ब्राह्मण ग्रंथ तो शूद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक ने मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र पर पहली बार विजय प्राप्त की थी? तो राजनीतिक तौर पर समस्त भारत का एकीकरण चंद्रगुप्त मौर्य के नेतृत्व में ही संभव हुआ। प्रारंभिक विजय के फलस्वरूप चंद्रगुप्त का जो साम्राज्य था वो ब्यास नदी से लेकर सिंधु नदी तक हो गया था। और जैन मत के अनुसार बात करें तो सौराष्ट्र के साथ साथ अवंती का जो प्रदेश था वो भी चंद्रगुप्त मौर्य के अधिकार में था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट है कि चंद्रगुप्त मौर्य के पश्चिम भारत पर प्रभाव को ध्वजित करने वाला अभिलेख कौन सा है? तो जो रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख है उससे प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव था वो पश्चिम भारत पर था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो भारतीय इतिहास में अमित्रघात का नाम कौन विख्यात है? तो यूनानी लेख-, लेखकों के अनुसार जो बिंदुसार का नाम है वो अमित्रघात बताया गया। अमित्रघात का मतलब होता है कि शत्रु विनाशक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा बी, बिंदुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो बोल रहा है कि निम्नलिखित मौर्य शासकों में कौन बौद्ध धर्म के अनुयायी नहीं थे? बौद्ध धर्म के अनुयायी नहीं थे। तो चलिए देखते हैं। तो अशोक, अशोक बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ था, ये बिल्कुल सही है। चंद्रगुप्त ये बौद्ध धर्म से था, बट लास्ट में है जो जैन धर्म में समाहित हो गए थे, मतलब सम्मिलित हो गए थे, तो ये बिल्कुल गलत है। दशरथ ये भी बिल्कुल सही है। अ, बिंदुसार, तो बिंदुसार भी गलत हो जाएगा। और बस, तो इसका राइट आंसर यानी गलत चुनने बोला था, तो दो और चार इसका गलत हो जाएगा, यानी सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत तृतीय बौद्ध संगति अशोक के राजकाल में होने का प्रमाण उपलब्ध कराता है? तो सिंहली अनुश्रुतियों के अनुसार जो दीपवंश और महावंश है, याद रखिएगा दीपवंश और महावंश, इसके अनुसार अशोक के राजकाल में पाटलिपुत्रा में बौद्ध धर्म की तीसरी संगति हुई थी और जिसकी अध्यक्षता मोगलीपुत्र तीसस द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ई, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोटों की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें प्रांत का नाम दिया गया है और राजधानी। तो अशोक के अभिलेख में मौर्य प्रशासन है, सॉरी मौर्य साम्राज्य है, वो पाँच प्रांतों में विभाजित था, डिवाइडेड था। वही पाँचों प्रांत का नाम इसमें दिया गया है। तो उत्तरापथ, उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला थी, तो इसका हो जाएगा तक्षशिला। नेक्स्ट है कि दक्षिणापथ, तो दक्षिणापथ की जो राजधानी थी वो सुवर्णगिरी थी, इसका हो जाएगा सुवर्णगिरी। और अवंती, अवंती की जो राजधानी थी वो उज्जैनी हो जाएगा, इसका उज्जैनी नहीं उज्जैनी है, उज्जैनी हो जाएगा। और कलिंग, कलिंग की जो राजधानी वो तोसली थी, इसका हो जाएगा तोसली। और प्राची या इसको बोल सकते हैं कि पूर्वी प्रदेश, उसकी राजधानी पाटलिपुत्रा थी। तो इस तरह से आप लोग देख लीजिएगा। मौर्य साम्राज्य में रूपदर्शक होता था, क्या होता था? तो मुद्राओं का प्रशिक्षण करने वाला रूपदर्शक कहलाता था। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो ऐतिहासिक दृष्टि से कालसी प्रसिद्ध है, किस लिए प्रसिद्ध है? तो कालसी जो प्रसिद्ध है वो अशोक के शिलालेखों के कारण प्रसिद्ध है। कालसी उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है और कालसी की जो अभिलेख है वो ब्राह्मी लिपि में है, ये आप ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अशोक के अभिलेख के कारण, सॉरी शिलालेख के कारण। नेक्स्ट है कि अशोक ने धम्म की परिभाषा कहाँ से ली? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राहुलोवाद सूत्र। मैं सीरीज इसलिए लाता हूँ क्योंकि मेरा मानना है कि किसी भी चीज़ को सुनकर याद रखने से हम ज़्यादा दिन तक याद रख सकते हैं। तो आप केवल इसे ध्यान से सुनिए और देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अशोक के किस शिलालेख में वर्णित है कि सभी पंथों के मध्य आत्मनियंत्रण और मन की पवित्रता होनी चाहिए? तो यह अशोक के सातवें शिलालेख में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो सूची वन को सूची टू से मिलान करें और यहाँ पर अध्यक्ष का नाम दिया गया है और फिर विभाग का नाम दिया गया है। चलिए देखते हैं। तो सीताध्यक्ष, मौर्य काल में राजकीय भूमि की व्यवस्था सीताध्यक्ष द्वारा होती थी, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा कृषि विभाग अध्यक्ष। नेक्स्ट है कि सूत्राध्यक्ष, तो सूत्राध्यक्ष कपड़ा उद्योग का संचालन करने वाला होता था, तो इसका हो जाएगा कपड़ा उद्योग का संचालन करने वाला विभाग। नेक्स्ट है कि लक्षणाध्यक्ष, तो लक्षणाध्यक्ष जो होता था वो छापखाने का अध्यक्ष होता था, यानी टकसाल अध्यक्ष होता था, इसका हो जाएगा टकसाल अध्यक्ष। और शुल्काध्यक्ष जो होता था वो राजकीय धन या जुर्माना लगाने वाला जो अध्यक्ष होता था वो होता था। तो इस तरह से आप लोग इसको मिला लीजिएगा, इसका राइट आंसर शायद ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन मौर्य प्रशासन के अधिकारियों का सही अवरोही क्रम है? तो ये मौर्य प्रशासन के पदाधिकारियों के नाम है जो अशोक के तीसरे शिलालेख में मिलता है और तीन पदाधिकारियों के नाम मिलता है। तो चलिए देखते हैं, इसमें सबसे पहले जो आता है प्रादेशिक, प्रादेशिक हो जाएगा। प्रादेशिक मंडल का प्रधान होता था, यह मंडल का प्रधान होता था प्रदेश, प्रादेशिक। नेक्स्ट है इसके बाद राजुक, जो राजुक होता था वो पहले राजस्व विभाग से दिया गया था, बट बाद में इसे न्यायिक अधिकार भी दे दिया गया था, तो इसके बाद राजुक हो जाएगा। और लास्ट में युक्त, युक्त है ये जिलों के अधिकारी होते थे जो राजस्व वसूलते थे, तो यानी इसका सही क्रम हो जाएगा बी, प्रादेशिक, राजुक या उयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अशोक ने अपनी धर्म यात्रा में किस मार्ग का अनुसरण किया? तो अशोक जब बौद्ध धर्म को अपनाया था तो वह सबसे पहले गया की यात्रा किया था, बोध गया, तो फर्स्ट ये हो जाएगा बोध गया। कुशीनगर, इसके पश्चात कुशीनगर की यात्रा किया था। फिर लुम्बिनी, लुम्बिनी आप लोग जानते ही हैं, लुम्बिनी, लुम्बिनी वन में जहाँ जन्म हुआ था। कपिलवस्तु, इसके पश्चात कपिलवस्तु, और फिर सारनाथ, और फिर लास्ट में श्रावस्ती। तो इस तरह से आप लोग देख लीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा one four sorry one six two five three four, यानी सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गूढ़ पुरुष किसे कहा गया है? तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गूढ़ पुरुष है वो कहा गया है गुप्तचर को, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। और अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य हैं जिसे विष्णु गुप्त भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो मिलान करें, मिलान करने बोल रहा है, यहाँ शिलालेख का नाम दिया गया है और इसके विषय में कौन सा विषय में वर्णित है। तो प्रथम शिलालेख जो है वो पशु बलि की निंदा किया गया है इसमें, इसका राइट आंसर हो जाएगा पशु बलि की निंदा के विषय में बात बोला गया है। पांचवा, पांचवा शिलालेख के अनुसार जो बोला गया है वो धर्म महापात्रों की नियुक्ति की गई है इसमें। और सातवें शिलालेख में जो तीर्थ यात्रा का उल्लेख किया गया है और तेरहवें और लास्ट शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है। तो इसे आप ध्यान रखिएगा। थ्री फोर वन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो बोल रहा है कि मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था के विषय में कौन सा कथन है वो सही नहीं है, सही नहीं है बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं, अर्थव्यवस्था का आधार कृषि था, ये बिल्कुल सही, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अर्थव्यवस्था का आधार था वो मौर्य काल में कृषि ही था। उपज का एक बटा आठ भाग राजस्व देना होता था, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि वो उस समय जो उपज का जो भाग था वो वन बाई एट नहीं बल्कि वन बाई सिक्स से वन बाई फोर लिया जाता था। प्रमुख उद्योग जो था वो वस्त्र उद्योग था, ये भी बिल्कुल सही है। व्यापार हेतु वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी, ऐसा नहीं है, जो उस समय आंतरिक और बाह्य व्यापार है दोनों होता था। यूनान के साथ तक व्यापार होता था और व्यापार में मुद्रा का प्रयोग होता था, खास करके चांदी अधिक, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कर चोरी करने वालों को यानी टैक्स चोरी जो करता था उसको मृत्यु दंड दिया जाता था, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी गलत चुनने वाला था तो टू और फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी टू फोर यानी इसमें ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख है जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य एवं अशोक दोनों का उल्लेख मिलता है? तो वो किसमें किया गया है? वो किया गया है रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख में दोनों का नाम मिलता है, चंद्रगुप्त मौर्य का भी और अशोक का भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों के संबंध में इतिहासकारों के मत में कौन सा मत है वो गलत है? तो मौर्य काल में है जो अलग अलग इतिहासकार जो बोलते हैं वो अलग अलग मत देते हैं। जैसे में रोहिला थापर जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से संबंधित है, दिल्ली यूनिवर्सिटी से शायद अब तक है ही वहाँ, तो ये इनका इतिहास का इतिहास का जो पुस्तक है काफ़ी प्रसिद्ध है। पहले एनसीईआरटी में इन्हीं का पुस्तक आता था, सेवन या सिक्स क्लास था का, बट चेंज हो गया है अभी। तो रोहिला थापर के अनुसार धार्मिक नीति के कारण जो है पतन हुआ था मौर्य काल का, ये बिल्कुल गलत है। हेमचंद्र राम चौधरी इसके अनुसार अहिंसक एवं शांति प्रिय नीति के कारण मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ था, तो इनके अनुसार बिल्कुल सही है। डीएन झा के अनुसार कमजोर उत्तराधिकारी जो हुआ था उसके कारण मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। हर प्रसाद शास्त्री के अनुसार केंद्रीय प्रशासन के कारण मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ था, तो ये गलत हो जाएगा, यानी इसमें गलत चुनने बोला था तो ए और डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ई। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो किस मौर्य शासक के पश्चिमी एशिया के यूनान शासक सेल्यूकस निकेटर के साथ वैवाहिक संबंध किया था? तो ये किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। जो सेल्यूकस निकेटर है उनकी पुत्री के साथ चंद्रगुप्त मौर्य हैं जो शादी किए थे, तो ये सही हो जाएगा। कौन से कथन असत्य है? चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य कबीले से था, बिल्कुल सही है। यूनानियों ने चंद्रगुप्त को एमिनोफेटस अथवा शत्रुओं का नाश करने वाला कहा, ये गलत हो जाएगा। ये बोला है बिंदुसार को कहा था। चंद्रगुप्त तथा उनके अनुयायी घनानंद के सैनिकों से उत्तम थे तथा उनके हथियार भी बेहतर थे, ये गलत हो जाएगा।
चंद्रगुप्त ने स्वयं को दक्षिण भारत का भूख से बाहर दिया, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी इसमें गलत चुनने वाला था तो टू और थ्री ये गलत हो जाएगा, यानी टू थ्री किसमें, डी में, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राजा के बारे में कहा गया है कि उसने दो समुद्रों की भूमि, जो बीच की भूमि है उसको जीता था, तो यह कहा गया है बिंदुसार को, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि लेखविहीन, लेखविहीन स्तंभ कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो लेखविहीन स्तंभ है वो प्राप्त हुआ वैशाली से, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कौन सा स्तूप मूल रूप से अशोक द्वारा ईंटों का प्रयोग करके बनाया गया है, तो जो सांची का स्तूप है उसको ईंटों से, ईंटों का यूज करके बनाया गया है, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। तो आज का बीस क्वेश्चन पूरा हो गया। I hope आप लोग की सीरीज काफ़ी पसंद आ रहा हो। आपको वीडियो अच्छी लगी है, मेहनत अच्छी लगी है तो प्लीज़ जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.